नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
बिजली संकट समस्या से जल्द मिलेगी निजात, दी गई अतिरिक्त राशि, सीएम Hemant. Jharkhand में इन दिनों बिजली की संकट उत्पन्न हो गई है। इस समस्या से लोगों को निजात दिलाने को लेकर Hemant सरकार गंभीर दिख रही है। जहां Jharkhand कैबिनेट की बैठक में डीवीसी और एनटीपीसी को सोलह सौ नब्बे करोड़ की टैरिफ सब्सिडी देने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है, जिसके तहत इस राशि से बकाया भुगतान किया जा रहा है। वहीं सीएम Hemant सोरेन ने राज्यवासियों को जल्द इस संकट से निजात दिलाने का आश्वासन दिया। बता दें, सीएम श्री सोरेन कैबिनेट की बैठक के बाद पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि इस समय पूरे देश में बिजली की कमी है, Jharkhand भी इससे अछूता नहीं है। राज्य में स्थापित पावर प्लांटों में कुल क्षमता से कम बिजली का उत्पादन हो रहा है, इसके कारण ही ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है। Jharkhand में तपती गर्मी से जल्द राहत मिलने की उम्मीद है। लू और चिलचिलाती धूप के बीच 29 अप्रैल से बारिश की संभावना है, इससे लोगों को राहत मिलेगी। Ranchi मौसम केंद्र के प्रभारी अभिषेक आनंद ने बताया कि 29 अप्रैल से बारिश की संभावना है, इससे लोगों को काफ़ी राहत मिलेगी। कुछ जिलों में 21 और 22 अप्रैल को बारिश हुई थी, लेकिन इसके बाद तापमान बढ़ना शुरू हो गया था। फिलहाल राज्य के ज़्यादातर हिस्सों में तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से अधिक है। बता दें, Jharkhand में तेज धूप और गर्मी से लोग बेहाल हैं। इस बीच लू चलने से लोगों की परेशानी बढ़ गई है। Jharkhand में अब साढ़े दस बजे हो जाएगी स्कूलों में छुट्टी। राज्य में पड़ रही भारी गर्मी के बीच बच्चों के लिए राहत भरी खबर है। बता दें, बच्चों को अब स्कूलों से सुबह साढ़े दस बजे ही छुट्टी मिल जाएगी। सरकार ने राज्य में पड़ रही भारी गर्मी को देखते हुए सरकारी स्कूलों को सुबह छः बजे से साढ़े दस बजे तक ही संचालित करने का निर्णय लिया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने इसकी घोषणा मंगलवार को की। राज्य के सरकारी स्कूलों के समय में यह तीसरी बार बदलाव किया जा रहा है। कोरोना से दिन भर में चौदह सौ मौतें, चौथी लहर से हड़कंप, आज बड़ा फैसला। देश में कोरोना की चौथी लहर आने की खबर ने सबकी बेचैनी बढ़ा दी है। हर कोई एक बार फिर से पुराने दिनों को याद कर सिहर जा रहे हैं। बता दें, कोरोना वायरस के पहले, दूसरे और तीसरे दौर में अपनों को खोने वाले खासे चिंतित हैं। बीते दिन देश के अलग अलग राज्यों में एक दिन में तेरह सौ निन्यानवे कोरोना संक्रमित मरीजों की मौत की खबर ने पूरे Jharkhand में हड़कंप मचा दिया है। बता दें, दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, मेघालय आदि राज्यों में लगातार कोरोना के नए मामले बढ़ने पर लोग ज़्यादातर सतर्क हो गए हैं। वे कोरोना से बचाव के लिए सरकार की ओर से उम्मीद भरी नज़रों से देख रहे हैं।
केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन पर नया गाइडलाइन। केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन के लिए पहले ही बहुत देर हो चुकी है। इस बार सरकार ने एमपी और डीएम का कोटा भी खत्म कर दिया है। हाल के दिनों में क्लास टू में नामांकन प्रक्रिया शुरू हुई है। संभव है कि अगले एक से दो दिनों में क्लास वन के लिए चुनिंदा छात्रों का नामांकन शुरू हो जाएगा। इससे पहले अंतिम समय में क्लास वन के लिए लॉटरी रद्द कर दी गई थी। सरकार ने 2022-23 और उसके बाद केंद्रीय विद्यालय में प्रवेश के लिए दिशा निर्देशों के अनुसार केंद्रीय विद्यालयों में प्रवेश के लिए सांसद सदस्य नामों की सिफारिश करने वाले कोटा को खत्म कर दिया है। लालू यादव गुरुवार को जमानत पर रिहा होंगे। चारा घोटाला मामले में सजा याफ्ता लालू प्रसाद यादव गुरुवार तक जमानत पर जेल से बाहर आ सकते हैं। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस अपरेश कुमार सिंह ने उन्हें 22 अप्रैल को जमानत की सुविधा प्रदान कर दी थी। मंगलवार को अदालत का आदेश वेबसाइट पर अपलोड किया गया है। बुधवार को उक्त आदेश निचली अदालत को फैक्स किया जाएगा। बता दें, लालू के अधिवक्ता देवर्षि मंडल ने बताया कि आदेश के प्रति निचली अदालत में पहुँचने पर उनकी ओर से एक एक लाख रुपए के दो बेल बॉन्ड भरने की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। इसके साथ ही उन्हें जुर्माना का दस लाख रुपए भी निचली अदालत में जमा किया जाएगा। Jharkhand के जेलों की बढ़ेगी चौकसी। राज्य की जेलों में चौकसी बढ़ाने की तैयारी है। जेलों में अत्याधुनिक उपकरण लगेंगे। इसकी पूरी फंडिंग केंद्र करेगा। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने पाँच साल के लिए आधुनिकीकरण प्रोजेक्ट तैयार किया है। इसके अनुसार वर्ष 2026 तक के लिए जेल आधुनिकीकरण मद में कार्य होंगे। प्रोजेक्ट के अनुसार सभी जिलों में video conferencing infrastructure, body worn camera, door frame metal detector, सुरक्षा व्यवस्था, बैगेज स्कैनर, जैमर आदि को अपग्रेड किया जाना है। बता दें, bureau of police research and development की अनुशंसा के बाद पूरे देश में जेलों की स्थिति सुधारने की दिशा में काम चल रहा है। सीएम Hemant की शिकायतें लेकर राज्यपाल गए दिल्ली। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस मंगलवार की सुबह नई दिल्ली चले गए हैं। मंगलवार को ही वे नई दिल्ली से चंडीगढ़ गए, जहां वे राजभवन में आयोजित एक कार्यक्रम में शामिल हुए। राज्यपाल बुधवार को दिल्ली में रहेंगे। यहां उनका राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद तथा गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात का कार्यक्रम है। बताया जाता है कि इस क्रम में राज्यपाल दोनों को Jharkhand से संबंधित रिपोर्ट सौंपेंगे। राज्यपाल को प्रत्येक माह राज्य से संबंधित रिपोर्ट देनी पड़ती है। राज्यपाल इस क्रम में राज्य की राजनीतिक घटनाक्रमों से भी राष्ट्रपति और गृह मंत्री को अवगत कराएँगे। खासकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्थर खदान लीज आवंटित होने तथा राजभवन द्वारा संविधान की धारा एक सौ बानवे के तहत इस पर भारत निर्वाचन आयोग के मंतव्य मांगे जाने की जानकारी देंगे।
रघुवर दास ने बेटे समेत सौ से अधिक करीबियों को टाटा में दिलाई नौकरी। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास द्वारा सोमवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर पत्नी के नाम जमीन लेने संबंधी आरोपों के बाद मंगलवार को झामुमो ने पलटवार किया है। पार्टी के केंद्रीय कार्यालय में मीडिया से मुखातिब केंद्रीय समिति सदस्य सुप्रियो भट्टाचार्य ने आरोप लगाया है कि अपने शासनकाल में रघुवर दास ने अपने बेटे समेत सौ से अधिक करीबियों को दबाव बनाकर टाटा समूह की विभिन्न कंपनियों में नौकरी दिलाई। उन्होंने दावा किया कि सीएम हेमंत सोरेन के प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद को रघुवर दास की तत्कालीन सरकार ने ही 2016 में स्टोन क्रेशर का लाइसेंस दिया था। आज वे इसे गलत बता रहे हैं। शिक्षकों की बायोमेट्रिक उपस्थिति पर लगे रोक लगे। Jharkhand राज्य उर्दू शिक्षक संघ की बैठक मंगलवार को केंद्रीय कार्यालय में हुई। अध्यक्षता वरीय उपाध्यक्ष नाजिम अशरफ ने की। संचालन महासचिव अमीन अहमद ने किया। बता दें, अमीन अहमद ने कहा कि एक बार फिर से कोरोना के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए शिक्षकों की बायोमेट्रिक उपस्थिति बनाए जाने पर रोक लगा देनी चाहिए। इससे संक्रमण का खतरा कम किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि कोविड संक्रमण काल में बच्चों की पढ़ाई बाधित होने के कारण शिक्षा सचिव द्वारा गर्मी छुट्टी रद्द करने या कम करने के फैसले का संघ स्वागत करता है। विद्यालय विकास अनुदान के लिए मिलेंगे दस हजार से एक लाख रुपए। Jharkhand के सरकारी स्कूलों को विद्यालय विकास अनुदान के लिए दस हजार से लेकर एक लाख रुपए तक मिलेंगे। यह राशि स्कूलों में छात्र छात्राओं के नामांकन के आधार पर मिलेंगे। इसके लिए Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने सभी डीईओ, डीएसओ को निर्देश दिया है। बता दें, विद्यालय विकास अनुदान के तहत जारी की जाने वाली राशि से दस फीसदी राशि स्वच्छता पर खर्च की जाएगी। स्कूल अपने आवश्यकता अनुसार राशि का उपयोग कर सकेंगे। अगर विद्यालय विकास अनुदान की राशि मार्च 2023 तक खर्च नहीं होती है तो अगले वित्तीय वर्ष में राशि खर्च नहीं की जा सकेगी। Jharkhand में पंचायत चुनाव रद्द कराने की मांग। पंचायत चुनाव रद्द कराने की मांग कर रहे टाना भगत समुदाय ने मंगलवार को लातेहार में समाहरणालय का घेराव कर कामकाज ठप करा दिया। आंदोलनकारियों ने अखिल भारतीय टाना भगत समुदाय कमेटी के बैनर तले कलेक्ट्रेट पर अनिश्चितकालीन धरना शुरू कर दिया है। उन्होंने कलेक्ट्रेट में अधिकारियों, कर्मचारियों को उनके कार्यालयों से बाहर कर ताला जड़ दिया है। बता दें, कलेक्ट्रेट परिसर में जब यह सब हंगामा हो रहा था तब आंदोलनकारियों का उग्र रूप देखकर किसी की उन्हें रोकने की हिम्मत नहीं हुई। भीषण गर्मी से स्कूल में छात्रा बेहोश। Jharkhand के कई जिले भीषण गर्मी और लू की चपेट में है। मंगलवार सुबह गढ़वा जिले के नौ प्राथमिक विद्यालय दासीपुर में कक्षा चार की छात्रा श्रेया कुमारी बेहोश हो गई। बाद में होश आने के बाद छात्रा को परिजनों को बुलाकर साथ में घर भेज दिया गया। बता दें, छह अप्रैल को विभिन्न स्कूलों के तीन विद्यार्थी भी लू और गर्मी के चपेट में आने से बेहोश हो गए थे। बच्चों के बेहोश होने से स्कूलों में अफरा तफरी की स्थिति उत्पन्न हो गई थी।
Jharkhand के अस्पतालों में बनेंगे क्रिटिकल केयर ब्लॉक। Jharkhand के अति गंभीर मरीजों को अपने ही जिले में विशिष्ट उपचार की सुविधा मिलेगी। इसके लिए राज्य के सभी मेडिकल कॉलेजों और जिला अस्पतालों में क्रिटिकल केयर ब्लॉक की स्थापना की जाएगी। बता दें, जिला अस्पतालों में स्थापित की जाने वाले क्रिटिकल केयर ब्लॉक की क्षमता जहां 100 बाई पचास बेड की होगी, वहीं मेडिकल कॉलेज में 50 बेड की क्षमता के क्रिटिकल केयर ब्लॉक बनाए जाएंगे। इसके साथ ही भवन विहीन स्वास्थ्य उप केंद्रों के भवन बनाए जाएंगे। दिल्ली हॉट की तर्ज पर जल्द बनेगा Ranchi urban hot. Delhi hot की तर्ज पर Ranchi अर्बन हॉट बनेगा। पिछले पाँच साल से बंद पड़े Ranchi अर्बन हॉट के रिकंस्ट्रक्शन मास्टर प्लान का PPT presentation CM Hemant Soren के समक्ष रखा गया है। Jharkhand मंत्रालय में Ranchi नगर निगम की ओर से पीपीटी पेश किया गया। अब इसके बनने का आसार काफ़ी बढ़ गया है। इसके बनने से जहां क्षेत्रीय कारीगरों को एक प्लेटफॉर्म मिलेगा, वहीं रोजगार के भी अवसर बढ़ेंगे। बता दें, Ranchi नगर निगम द्वारा पीपीटी प्रेजेंटेशन के माध्यम से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को अवगत कराते हुए बताया गया कि गत 30 अगस्त 2016 को इसके निर्माण की शुरुआत हुई थी। Jharkhand में स्थापित हुआ राज्य का सबसे ऊंचा शिवलिंग। ऐतिहासिक चुटिया नगरी में Jharkhand का सबसे ऊंचा शिवलिंग स्थापित किया गया है। इसकी ऊंचाई 108 फीट है, यानी इस शिवलिंग की ऊंचाई कर्नाटक स्थित कौटिल्य लिंगेश्वर मंदिर जितनी है। यह स्वर्ण रेखा धाम केतारी बागान चुटिया स्थित श्री सुरेश्वर महादेव मंदिर में स्थापित है। इसी का प्राण प्रतिष्ठा समारोह तीन मई से शुरू होगा। आदिवासियों ने केंद्र सरकार को दिया अल्टीमेटम। आदिवासी धर्म कोड लागू करने की मांग को लेकर अखिल भारतीय आदिवासी धर्म परिषद के बैनर तले जंतर मंतर पर धरना का आयोजन किया गया। पूर्व मंत्री गीता श्री उरांव ने कहा कि केंद्र सरकार आदिवासियों के धर्म कोड मामले की अनदेखी कर रही है। यदि केंद्र सरकार ने धर्म कोड के मामले को संज्ञान में नहीं लिया तो देश भर में जन आंदोलन तेज किया जाएगा। बता दें, राष्ट्रीय महासचिव प्रेम शाही मुंडा ने कहा कि आदिवासियों की जनसंख्या हिंदू और मुस्लिम के बाद तीसरा स्थान पर है, फिर भी उन्हें धर्म कोड से वंचित रखा गया है। सीएम रोजगार सृजन योजना के परिणाम से संतुष्ट नहीं हेमंत सोरेन। सीएम हेमंत सोरेन ने राज्य में मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना का लाभ अधिक से अधिक लोगों को देने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा कि योजना लागू हुए एक बरस होने के बाद भी उम्मीद के अनुरूप परिणाम नहीं दिख रहा है। अधिकारी इस योजना का लाभ बड़े पैमाने पर देना सुनिश्चित करे। कल्याण विभाग एक सप्ताह में इसकी कार्ययोजना तैयार करे। बता दें, मुख्यमंत्री सोमवार को अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग की समीक्षा कर रहे थे। मुख्यमंत्री को बताया गया कि राज्य में मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना 2021-22 के तहत अनुसूचित जनजाति के सोलह सौ बहत्तर, अनुसूचित जाति के छः सौ बयासी, पिछड़ा वर्ग के ग्यारह सौ अस्सी, दिव्यांग को सत्तर व दो सौ उनचास अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों ने स्व रोजगार के लिए लोन का आवेदन दिया था।
धनबाद से राजस्व कर्मचारी 9000 घूस लेते अरेस्ट। Jharkhand के धनबाद जिले के बाघमारा में एंटी करप्शन ब्यूरो की टीम ने 9000 रुपये रिश्वत लेते राजस्व कर्मचारी देवेंद्र कुमार पांडे को धर दबोचा है। एसीबी की टीम उससे पूछताछ कर रही है। बता दें, म्यूटेशन के नाम पर नेपाल चंद्र महतो से पच्चीस हजार रुपये घूस की मांग की गई थी। इसके बाद उन्होंने एसीबी से शिकायत की थी। जांच में पुष्टि होने के बाद कार्रवाई की गई है। शादी समारोह से पहले सड़क हादसा में बारह लोग घायल। पलामू जिले के हैदरनगर में मोहम्मदगंज जपला मुख्य पथ के जिनताड़ के समीप ऑटो पलटने से बारह लोग घायल हो गए हैं। इसमें छः बरस से दस बरस तक के चार बच्चे शामिल हैं। बता दें, ये सभी शादी समारोह में शामिल होने के लिए जा रहे थे। इससे पहले सड़क हादसा हो गया। ऑटो ड्राइवर लव कुमार ने बताया कि वह मोहम्मदगंज के बेगमपुरा गांव से एक परिवार को लेकर जपला जा रहा था। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.